नमस्कार दोस्तो आपके अपने यूट्यूब चैनल कलाम स्टेडी में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज किस वीडियो में हम अर्चा करेंगे हाली में दोस्तो नोबल प्राइस 2019 तो दिये जाने हैं उनकी गोशना हो गई है तो वे पुर्षकार किने किने दे जाने है अत्वा किस भारतिये को दिया गया है पुर्षकार तो उन सब के बारे में हम इस वीडियो में चल्चा करेंगे तो आप वीडियो में आ गये हैं तो वीडियो को सुरुचे लेकर अन तक पूरा जरूर देखें तो नीचे कमेट करके हमें बताएं कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तो वीडियो को पूरा देखें आपको बहुत मज़ा आएगा और वीडियो में दोस्तो बहुत ही महतोपुन जानकर है हम आपके लिए लेक रहे हैं तो सारे आपके एकजाम के दर्शे भी महतोपुन है तो अब जर्चा करते हैं नोबल पूर्षकार 2000 गुनिस के बारे में तो पहले देखने हैं कि नोबल पूर्षकार जो है इसके सुरुआत कैसे हुई ता ये किन किन चेतरों में दिया जाता है तो इनकी बारे में देख लेते हैं पहले तो सुरू कटे हैं दोस्तों कि नोबल पूर्षकार जो है वार नोबल फाउंडेशन दुवारा स्वीडिश विगैनिक थे एक अलबर्ट बनॉर्ड नोबल जिनकी याद में रिया जाता है और स्वीडिश विगैनिक अलबर्ट नोबल ने साल 1895 में अपनी वशियत लिखी थी उनकी जितनी भी संपती थी उनकी वशियत में इन फुर्सकारों के स्थापना की थी इस वशियत में दोस्तों नोबल ने अपनी संपती का एक बड़ा हिस्सा एक ट्रस्ट के लिए सुरक्षी तरक दिया और उनकी इच्छा थी कि इस पेशे का जितना भी ब्याज बनेगा उस ब्याज से हर साल उन लोगों को सम्मायत किया जाए जिनका काम मानव जाती के लिए सबसे कल्यान करी पाया जाए दोस्तो स्वीडिस बैंक में जमा इस राशी के ब्याज से नोबल फाउंडेशन दुवरा हर वर्स रसाइंद के चतर में साहिते के चतर में सांती के चतर में और बोतिकी यानि फिजिक्स के चतर में और इसके अलावा साइकोलोजी या मेडिसन के चतर में जो सर्वस्ट योग पुर्षकार दिया जाने की शुरुवात ही हो गई थी तो यह जो बाकी चतर में थी यह पुर्षकार तो बहुत पहले से दिया जा रहे हैं वही दोस्तों 1968 से अर्षास्तर के चतर में भी ये पुर्षकार दिया जानने लगा है, ये पुर्षकार इनकी गोष्णा कोन करता है, तो उनके बारे में देख लेते हैं, दोस्तो, तो the Royal Swedish Academy of Sciences है, ये बोतिक रसाइन और अर्षास्तर विशेओं के लिए पुर्षकार प्रदान करती है, ये इनकी गोष्णा कोन करता है, the Royal Swedish Academy of Sciences, Physics, Chemistry और Economist सबजेक्ट में पुर्षकार दिने की गोष्णा करता है, इनके अलवा the Nobel Assembly जो है, वह दोस्तो किसक चतर में, यानि psychology, medicine की चतर में जो पुर्षकार है उनकी गोशना करता है इसके अलावा the Swedish Academy है यह दोस्तो लीडरेशर यानि साहीतिय के चतर में पुर्षकार परदाने करती है अब आगे देखें सांती के चतर में जो पुर्षकार दिया जाता है वे पुर्षकार दोस्तो एक मतर ऐसा पुर्षकार है जो Swedish Organization दोवारा नहीं चुना जाता है Norway Nobel Committee के दोवारा इसका चुनाव के जाता है तो ये दोस्तो पुर्षकार दिया जाते है उनकी गोशना कोन करता है इसके बारे में हमने आपको बता दिया, अब आगे देखते हैं, इस बारे जो पुर्षकार दिया गए हैं, उनके बारे में, इन जो पुर्षकार हैं, इन पुर्षकार की गोशना दोस्तों, 14 अक्तुमबर तक हो जाती है, और उनके बाद में, जो नोबल पुर्षकार की बनी था को जाती है नोबिल फाउंडेशन की कमाई के आदार पर जाती है यह राशी विजीताओं को दी जाती है दोस्तो इस बार जो पुषकार दिये जा रहे हैं उनमें एक पुषकार 2018 का भी है जो 2018 में नहीं दिया गया था उस्ता कारण दिख लेते हैं दोस्तों Me Too मुमेंट चलाता पिछले साल और Me Too के सलते, पिछले साल 2018 में साहिते का नोबिल नहीं दिया गया था, इस वरस 2018 के साहिते के नोबिल पुर्षकार परदान किये एक सा दिये जाएंगे, और पिछले साल नोबिल सहिस्तान की एक पूर्वर सदस्या की पती, फ्रांस नहीं की गोषणा कियी थी, अब चर्चा करते हैं धोस्तों 2019 के जो नोबिल पुर्षकार हैं, उनके बारे में ब्रादे हैं, तो पहले देखते हैं, लाल स्रेप के बटन को दबाकर चैनल को सिस्क्राइब जरूर कर ले तो उसके पास जो बेल आइकोन गंठे का सान है उस गंठे का सान को भी आप जरूर दबा दें जिसे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानगारी आप तक ही सबसे पहले पहुंस की इस वीडियो की पीडियो फाइल को डाउलर करने के लिए नीचे दिक्स्राइब में हमारी तेलिगाम गुरूप का लिग दियावा है तो तेलिगाम गुरूप पर इस वीडियो की पीडियो फाइल आपको मिल जाएगी तो जाकर आप वह भी देख सकते हैं अब देखते हैं दोस्तो The Nobel Prize इने Psychology और Medicine या किसे किसे तरह में जो Nobel पुर्षकार दिया गया है वह किने दिया गया है तो यह पुर्षकार दोस्तो इन तीन लोगों को दिया गया है तो फोटो में आपको तीनों देख पा रहे हैं तो इनके क्या-क्या नाम है तो इनने किस कारी के लिए दिया गया है यह हम इसमें वीडियो में देखेंगी तो देखते हैं दोस्तो जो यह पुर्षकार दिया गया है तो यह पहले इनके नाम देख लेते हैं तो William G. Colleen है, इनने दिया गया है, इसके बाद में Pitter J. Red Klip हैं, इनने ये पृसकार दिया गया है, और उसके बाद में जो Greg L. semiconductor है, इनने दोस्तों ये पृसकार तीनों को सिंक्ट रूप से दिया गया है, उने एक एक Gold Medal Diploma मिलेगा, इसे के साथ में जो राशी मिलेगी, उनका तीन वागों में बटवारा होकर तीनों को अलग अलग राशी देदी जाएगी अब इसका देखते हैं कि इनका योगदान क्या है किस कारण उन्हें पूर्षकार दिया गया है दोस्तो इन्हें जो 77 में नोबिल दिया गया है ये कोशिकों के ओक्सिजन की उपलब्द का आबास कराना और उसे अनुकल बनाने की खोज के लिए इन्ही पुर्षकार दिया गया है इसकी गोशना कब की गई तो इसकी गोशना 7 एक्टुमबर 2019 को की गई और ये किस के दुवारा इसकी गोशना की गई है तो पहले जो विगयनिक है विलियम जी कोलीन विलियम जी कोलीन दोस्तो जूनियर का जनम 1957 में नियुएरोक में हुआ था उन्होंने धरहम के ड्यूक उनिविश्टिशे MD यानि डॉक्टर और अफ मेडिसन की डिगरी आसिल की थी और उन्हें ये पुर्षकार के लिए चुना गया है दूसरे जो विगयनिक है पिटर जे रेड कलीप ये दोस्तो सर्क पिटर जे रेड कलीप का जनम है ये इंगलेंड में हुआ था यानि ये इंगलेंड के हैं साल 1954 में हुआ और इन्होंने केंब्रीज उन्विश्ट्री से मेडिशन की पढ़ाई की उन्होंने दोस्तो ओक्सपर्ट से नेफ्रोलोजी में ट्रेनिंग हासिल की है अगले जो हैं वहें ग्रेग एल सेमेंजा ग्रेग एल सेमेंजा का जनम नियूरोप में articulate में हुआ लूए बोस्तर बें हावार से बाइलोजी में बे एक की डिग्री असिल की है और उन्होंने दोस्तो पेंश्ज वेनिया उन्विश्टे से एम डी पेज़िगी डिग्री असिल की है और इन टीनों को कोश सिक्काव tweeting की उपलबता का अबास कराने में ये किसे दिया गया है तो फोटो में दोस्त आपको तीनों सांटिस्ट आपको दिखाय दे रहे हैं James Peoples, Michael Mayer और Dider Quillards इन तीनों को ये पुश्कार दिया गया है इन तीनों के बारे में देख लेते हैं तीनों के नाम दोस्त मैं आपको भी उपर बता दिये तो James, Peoples, Michelle, Mayor और D.D.R. Quillage इन तीनों को दिया गया है कारण क्या है इने पुषकार देने का योगदान इनका क्या योगदान है फिजिक्स में इनका योगदान दोस्तों जो है वह है James, Peoples को बर्मांट विज्ञान में सेधानतिंग खोजों के लिए पुषकार दिया गया है वहीं, Michelle, Mayor और D.D.R. Quillage को सुनित रूप से Swarmandle के बाहर एक गरह की खोज के लिए ये पुषकार दिया गया है उस गरह का नाम क्या है एक जो प्लेनेट गरह की खोज किया है इनोंने इसलिए ये पुषकार दिया गया है और इस पुषकार की गोशना 8 एक्टूमबर 2000 गुनिस को हो गई थी और ये पुषकार दोस्तों The Royal Swedish Academy of Sciences के दुवरा दिया जाएगा अब इन तीनों विगैनिकों के बारे में हम जानते हैं तो पहले जो विगैनिक थे, वे थे दोस्तों जेम से पीबल्स जेम से पिबल्स हैं इनने का जनफ में दोस्तों, 1935 में Kanada के Winnie-P Yeah यानि वे कनाडा के हैं और वे गनाडा के मूल के अमेरिकी नागरिक है इने कनाडा के हैं फिर अमेरिका में आकर रहने लगे और वहीं की नागरिता ले ली तो ये कनाडा ही उंगुल के अमेरिकी नागरित हैं वे अमेरिका के प्रिष्टन विश्व विदाले में विज्ञान के प्रोपेसर के बदपर कर रहे थे हैं दोस्तों उन्होंने बिग बे मेर को दिया गया है मिशेल मेर का जनम है ये 1942 में शीटर्ज लेंड में हुआ था तब मिशेल मेर ने इक्याउन पेगासी बी ग्रह की खोज की है और मिशेल मेर जिनेवा विश्व विदाले में कर रहता है वहीं दोस्तों दिदियर क्वेलोज है इनका जनम 1966 में हुआ था दिदियर क्वेलोज ने भी एक्याउन पेगासी बी ग्रह की खोज की थी ये ग्रह दोस्तों तो ये गेस से बनावा एक विशाल ग्रह है चो परतवी से 50 वरस दूर एक तारे की प्रिक्रमा कर रहा है दिदियर क्वेलोज भी जेनेवा विश्व दाले में कर रह भया है तो इन तीनों को विशिश के चतर में ये पुरसकारे दिया गया है अब देखते हैं रसाइन ौग्यान की चतर में नोबल பॉरसका जाले 2000 गुंएस के बारे में तो रसाइन विज्व ‫जोंसर है वीडियो दोस्तों आपको कैसा लग रहा है निशे कमेट करके में बस बता सकते हैं आपकी कोई राय हो तो वो भी आप हमें बता सकते हैं तो अब देखते हैं दोस्तों the Nobel Prize in Chemistry 2019 में तो इन तीनों जो सक्षियत हैं इन तीनों को Chemistry का इन रसायन विज्ञान का जो पुर्षकार है Nobel पुर्षकार है वह दिया गया है तो ये तीनों कोन हैं तीनों के बारे में जानते हैं तो फोटो में दोस्तों आपको दिखाए दे रहे हैं तो लीथियम आयन बेटरी के विकास में एहम भुमेका निपाने के लिए ये पुर्षकारे दिया गया है। उनका नाम आपको बता दिया, एक बार फिर फिट कर रहा हूँ, जोन बी गुडिनप, एम स्टेनली, विंटगम और अकिरा योशिना। उनका योगदान क्या है? लीथि इस अकेडमी और साइंसेज के दुवरा दिया जाएगा। इंचे सम्मदी जो भी महतोपन परसंपने हैं, उनका वीडियो भीम आपके लिए लेकर आएंगे, आप में नीचे कमेट करके जरूर बताते रहें। अब देखते हैं, ने पुर्षकार दिया गया तो इनके बारे जिता के बारे में पुछा जाए, तो अभी तक जोन बी गुडीनप को दिया गया है, जो सत्यानम साल के हैं, इनके अलावा दोस्तों उनसे पहले ये पुर्षका दोजर अठारा में, चानम साल के और थोर अशिकन को नोबिल पुर्षकारे मिला था, दूसरे जो वेक्टी ह वे दोस्तों M. Stanley Wintgum, ये इंगलेंट के रहने वाले हैं, वे 77 साल के हैं, इन्होंने दोस्तों सुपर कंड़कर्स पर सोच शुरू किया और एक उच उर्जा से बरपूर, एलिमेंट ये इन तत्वय की खोज की और उन्होंने इसका उपयोग, लीथियम बेटरी में एक कोड़ के आदार पर, अकिरा योशिना ने साल गुनी सो पिच्चा सी में विवसाइक रूप से पहली सक्सम लीथियम आइन बेटरी बनाई थी, ये तीनों विगयनिकों के बारे में आपको, हमने आपको बता दिया, अब आगे का पुर्सकार देखते हैं, आगे जो पुर् पुर्सकार है, वह एक नए विक्ति को दिया गया है, वह एक किने दिया गया है, वह देखते हैं, तो एक फोटो में लेडी आपको दिखाए दिया रही है, इनने 2018 का साहिते का नोबिल पुर्सकार दिया गया है, इनका नाम देख लेते हैं, इनका नाम दोस्तों, ओल्गा गया है इनके बारे में जानते हैं दोस्तों इनका योगदान क्या है तो सहितिय कें गशतर में डिया गया तो नाइने बहुत अची एची Qitsits टैपधा भी लिखी होंगी दोस्तों स्हीमाओं के आरपार्व की एक रूप को दसानी की काल्पिक्ता के लिए इन्हें ये पुर्षकारें दिया गया है और इस पुर्षकार की गोष्णा 10 अक्तुमबर 2019 को की गी थी और ये पुर्षकार दोस्तों 10 स्वीडिस अकाडमी के दोबरा या एक के रूप में जना दाता है 2018 में उन्हें उपनियास फ्लाइट्स जैनिफर क्राप दुवरा अनुवादित है के लिए बुकर प्राइस से भी नवाजा जा चुका है ये पुस्ट का जीतने वाली ये वह पॉलेंड की पहली लेकी का है उन्होंने दोस्तो वार्स अविश्व विदाले से मनोविग्यानिक के तोर पर प्रस्टिक्षन लिया है और छोटी गद्य रचनाओं के साथ कवीताओं कई उपनियासों साथी अन्य पुस्टकों का संग्राइब परकाशित किया है दोस्तो फलाइट्स ने 2008 में पॉलेंड का सिर्ष साहिते पुर्सकार नाइकिवाड भी जीता है तो 2018 का नोबिल साहिते पुर्सकार है वह दोस्तो ओल्गा टोकारजुकों को दिया गया है अब बात करें 2018 के कर ली, 2019 का जो साहिते के चतर में नोबल पुर्सकार है वेक इने दिया गया है तो ये फोटो में जी सक्स को आप देख पा रहे हैं इन्हें साहिते के चतर में 2019 का नोबिल पुर्षकार दिया गया है तो ये सक्स कौन है इनके बारे में दिखते हैं तो ये पिटर हेंड के हैं Peter Heineken को ये पुस्कार दिया गया है इनका योगदान क्या है दोस्तों Peter Heineken का योगदान यह है कि मानविये अनुभव की पृती और विशिष्टा को 22 रलता के जरीए खोजने कि मेहतवपुनकारी के लिए इनने ये पुस्कार दिया गया है और इस पुर्षकार की गोशना भी 10 अक्टूंबर 2011 को की गई थी और ये पुर्षकार दोस्तों दस स्विडिस अकादमी के दुवरा दिया जाएगा तो पिटर हेंड के कौन है इनके बारे में जाते हैं तो पिटर हेंड के जो है दोस्तों ये आश्ट्र लिए लेकक हैं उपनियासकार हैं नाटक कार हैं और अनुवादक हैं चिंतर वर्षिये पिटर ने कभी अपनी मा की खुद कुशी से प्रभावित होकर देस्ट शोरो बियोड ड्रिम्स बुक की रचना की थी वह दोस्तों फिलम के लेकक भी रहे हैं उनकी एक फिलम गुनिस सो अठंतर के कान फेस्टिवल और गुनिस सो अशी के गोल्ड अवा 2012- minds तो शान्ति के से नोबल पुर्षकार दिया गया है तो इन्हें सांती का नोबल पुर्षकार क्यों दिया गया है तो उनके बारे में सर्चा करते हैं इतने में आप नीचे कमेट करके बताए कि किस बारतिये को सांती के लिए नोबल पुर्षकारे मिल चुका है अब देखते हैं इनके बारे में दोस्तो नाम क्या है इनका तो ना की गई थी दोस्तों पुर्षकार जो किसके दुबरा दिये जाएगा तो ये नर्वे नोबल कमेटी के दुबरा दिये जाएगा ये बात आपको याद रखने है किसके दुबरा दिये जाएगा शांती पुर्षकार है, शांती नोबिल पुर्षकार है, यह नोर्वेर नोबिल कमेटी के दुबार दिये जाएगा, इसमें आप कन्प्यूजन हो सकते हैं, दुबार आप इसको रिपीट के लिजिए, अब देखते हैं इस पुर्षकार के बारे में दिये जनेवल जो विक्त करार लगबग 20 साल तक ही चली थी जिसमें खतम कराने में अली का बहुत बड़ा युगदान है इसके अलावा केनिया सोमालिय के रिष्टे सुदाने में मदद की है जो के सेने विवाज से उलजे थे जो अली ही अंतिम पुर्षकार है वह देख लेते हैं तो यह अंतिम पुर्षकार अर्ष सास्तर के सेतर में नोबल पुर्षकार दिया गया है तो इस पुर्षकार के बारे में देख लेते हैं तो तीन वेक्ति आपको फोटो में दिखाए दे रहे हैं इन तीनों को सेंगत रूप से दिय बारतिय मूल के हैं बारत की कोलकता में इनका जनम गवा डिल्ली के जमारला नेरो उनुश्टी में इनकी पढ़ाई हुई इन तीनों का नाम हमने आपको भी बता दिया कि अबिजीत बनर जी एस्तर डुपलो और माइकल क्रेमर इन तीनों को अर्शातर के शतर में नोबिल पुर्षकार 2019 के लिए नवाजा गया है इनका योगदान क्या था दोस्तो तो इनका योगदान वेस्विक ग्रीबी को कम करने के लिए नो रिसर्च की और उनके लिए ये पुर्षकार उन्हें दिया गया है इसकी गोष्णा कब की गई थी इसकी गोष्णा दोस्तो 14 अक्तुमबर 2000 को इस पुर्षकार की गोष्णा की गई थी ये पुर्षकार किस के दुवारा दिया जाएगा अब जान लेते हैं इन मूल के विक्ति को या भारती विक्ति को Nobel Prize मिल सुका है अरसास दितर में उनका नाम क्या है वो आप में नीचे कमेंट करके बताएं देखते हैं कि आपको याद है या नहीं तो अब देखते हैं अभीजीत बनर जी के बारे में तो अबिजीत बनर जी का जनम दोस्तों भार्त के कॉलकत्ता में 21 फरवरी 1961 को हुआ था फिलाल बनर जी अमेरिकी नागरिक है बनर जी ने जुमारला नेरो इनुश्टी से एर्षास्त्रियन एकोनोमिक्स में अमेर की पड़ाईपुरी की और अबिजीत बनर जी अब्दुल लतीप जमील पौवर्टी एक्सल लेब के सहसें स्तापक भी है इसके अलावा बनर जी जो कंसोर्टियम ओन फाइनेंस सिस्टम एंड पौवर्टी के भी सदस्य है दोस्तो 2012 में जब डॉक्टर मर्मोन सिख परदार मित्री थे तब उन्होंने अबिजीत को अपनी मुख्य आर्थिक नीती टीम का सदेशे के रुप में भी उन्हें सामिले किया था अब देखते हैं दूसरा जो नाम है एस्थर डूफलो तो एस्थर डूफलो है यह दोस्तो इन्होंने साल 2015 में एर्षास्तरी अबिजीत बनर जी से विवा कर लिया था और अबिजीत बनर जी और उनकी पतनी डूफलो अब्दुल लतीब जमील पावर्टी एक्शन लेप क इनको जो अबिजीत बनर जी उनकी पतनी को जोड़े के रूप में जो पुर्षकार मिला है ऐसा पुर्षकार पाने वाले वे सटी जोड़ी बन गई है अब देखते हैं दोस्तो अंतिम जो विकती हैं माइकल क्रेमर तो माइकल क्रेमर को ये पुर्षकार दिया गया है तो अमेरिकी अर्षास्त्री माइकल क्रेमर को भी वेस्विक गरीबी उल्मलन के परियोगात्मक तरीकों पर उनके सोध के लिए सभी रूप से 2019 सेतू अर्षास्त्र का नोबल पुर्षकारे मिला है, तो इन तीनों को नोबल पुर्षकार मिल गया है, तो सारे चतने भी साइटे प्रश्ट के बारे में आपको विश्तरत बता दिया है फिर भी आपके कोई कंफूजन हो तो आप हमसे निचे कमेट बुक्स में हमसे पूछ सकते हैं उसका अंस्वर आपको जरूर देगी दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक वाट्सप गूरूप में शेर जरूर कर दें इस वीडियो की पीडियो को डाउलोड करने के लिए हमने आपको अभी आपको बताया कि निचे डिस्क्रप्शन में मरा लिनिक दिया हुआ है तिलगाम गूरूप में जाकर आप हमारी पीडिया फाल डाउलोड कर सकते हैं इसके अलावा यदि आपने अभी तक चैनल कलाम स्टेडी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो निचे दियेगे लाल स्क्राइब के बट्न को दबा करें चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लें ता उसके पास जो बेल आइकोन गंटे के सान है उस गंटे के सान को भी आप जरूर दबा दें जिसे मारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकर ये आप तक है पहुंच सकें धर्यवाद दोस्तो